नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Roshan one double four one recipes में आपका स्वागत है। आज हम चने की दाल और चावल के आटे से बहुत ही अच्छा क्रिस्पी नाश्ता बनाएँगे, जो आप मॉर्निंग में चाय के साथ या बच्चों को नाश्ते में दे सकते हो। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने चने की दाल को मिडनाइट भिगो के रखी थी, तो आप देख सकते हो अच्छे से भीग के फूल गई है। अब हम इसका पानी निकाल लेंगे और वॉश कर लेंगे। चने की दाल को वॉश कर लिया है। अब हम मिक्सर में ऐड कर लेंगे और साथ में हम यहाँ पर अदरक, लहसुन और हरी मिर्च ऐड कर लेंगे। टेस्ट के हिसाब से लेनी है। एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे और ब्लेंड करने के लिए दो से तीन चम्मच जितना पानी ऐड कर लेंगे और बारीक पीस लेंगे, ज़्यादा स्मूथ नहीं बनाना है। चने की दाल को हमने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है, बाउल में निकाल लेंगे। अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने लाल मिर्च ली है, एक और आधा चम्मच जितना। टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर लेंगे। आधा चम्मच जितना हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। एक चम्मच आमचूर पाउडर ऐड करेंगे। आधा चम्मच गरम मसाला ऐड करना है। हरा धनिया ऐड कर लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाना है। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। हमें मसाले को सेट होने के लिए एक तरफ छोड़ देंगे। अब हम स्टफिंग के लेयर के लिए चावल का आटा गूँथ लेंगे। दो कप जितना चावल का आटा लिया है, उसको बड़े से बर्तन में ले लिया है। हमें रोटी जैसा सॉफ्ट आटा गूँथना है। टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर लेंगे, क्योंकि ऊपर का लेयर फीका ना लगे, अच्छे से मिक्स करना है। नमक अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम पानी ऐड करेंगे। पानी हमें गुनगुना करके लेना है। गुनगुना पानी लेने से अच्छे से बाइंडिंग आ जाएगा। आता है वो सॉफ्ट रहेगा। अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड करते जाएंगे और आटा गूँथ के रेडी कर लेंगे।
आटा हमने घुट के रेडी कर लिया है, आप देख सकते हो आटा हमने ज़्यादा ठीक भी नहीं रखा है। अब हम लुई लेंगे। लुई हमें बड़ी सी लेनी है और चकला लेंगे। यहाँ पर डस्ट बिल्कुल भी नहीं लेना है। आप सोच रहे होंगे कि चावल का आटा है तो बिना डस्ट के कैसे लेंगे। यहाँ पर आप बेलन पे तेल लगा सकते हो। इस तरह से हमें बेलना है। यहाँ पर ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, हल्के हाथों से ही बेलना है, क्योंकि चावल का आटा है तो उसमें बाइंडिंग बहुत कम होता है। इस तरह से हमें बेलना है। हमने रोटी की साइज़ का बेल लिया है, उस पर स्टफिंग ऐड कर लेंगे, अच्छे से फैला लेंगे। बॉर्डर हमें थोड़ी छोड़ देनी है, इस तरह से हाथों से ही फैलाना है। अब हमें एक साइड से मोड़ के रोल बनाना है। आप देख सकते हो किस तरह से हमें रोल बना रहे हैं। इस तरह से हमें रोल बना लेंगे। हल्के हाथों से बनाना है क्योंकि चावल का आटा है वो जल से टूट सकता है। लास्ट वाली जो बॉर्डर है उसको हमें इस तरह से सेट कर लेंगे और साइड की बॉर्डर हमें खुले ही छोड़ देना है। सेट कर लिया है। अब हम दो से तीन बार घुमा लेंगे ताकि अच्छे से रोल बना रहे। यहाँ पर खुली हुई किनारियाँ है, उसको कुछ नहीं करना है, वैसे के वैसे ही रहने देना है। अभी एक प्लेट में रख देंगे। इस तरह से सारे रोल बनाकर रेडी कर लेंगे। सारे रोल बनाकर रेडी कर लिया है। दो से तीन मिनट हो गई है तो अच्छे से सेट भी हो चुके होंगे। अब हमें यहाँ पर रोल को स्टीम करना है। स्टीम करने के लिए स्टीम प्लेट लेंगे। स्टीम को, स्टीम प्लेट को अच्छे से तेल से गार्निश कर लेंगे, अच्छे से फैला लेंगे। पूरे प्लेट को गार्निश कर लेंगे। अच्छे से गार्निश कर लिया है। अब हम जितने आए उतने रोल रख देंगे। इस तरह से हमें दोनों प्लेट में रख के रेडी कर लेना है। दोनों प्लेट रेडी हो चुकी है, स्टीम करने के लिए रख देंगे। हमने दोनों प्लेट को स्टीम कुकर में रख दिया है। अब हम मीडियम फ्लेम पे 20 मिनट तक स्टीम कर लेंगे कवर करके। हमारे रोल स्टीम हो चुके हैं। अब हम प्लेट को ठंडा कर लेंगे।
हमारे रोल ठंडे हो चुके हैं, अब हम इसको कट लगा लेंगे। इस तरह से घिसकर हमें कट लगाना है। साइड का हिस्सा है, खाली है, इसलिए इस तरह का रहेगा। आप देख सकते हो अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। आप चाहो तो डायरेक्ट स्टीम किए हुए भी खा सकते हो। अच्छे से कट कर लेंगे और रेडी कर लेंगे। सारे रोल कट कर लिए हैं। उसके जो लेयर है वो बहुत ही अच्छे से दिख रहा है। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर हमने मैदे की पेस्ट बनाकर रेडी रखा था, उसमें हमें रोल को इस तरह से डिप करके सीधा गरम तेल में रखते जाना है। रखते वक्त गैस की फ्लेम हाई रखनी है। जितने आए उतने पैन में रख देंगे। हमारे रोल फ्राई हो गए हैं अच्छे से, आप देख सकते हो क्रिस्पी हो चुका है, कलर भी अच्छे से आ गया है। इस तरह से सारे रोल फ्राई करके प्लेट में निकाल लेंगे। हमारे चने की दाल और चावल का बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी नाश्ता रेडी हो चुका है। टोमेटो केचप या नाश्ते में चाय के साथ खा सकते हो। बच्चों से लेकर बड़े सभी को पसंद आएगा। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें।